नजम नमबर तेरा मैं अच्छा बनूँगा मैं अच्छा बनूँगा खुशी से पढ़ूँगा, खुशी से लिखूँगा खुशी से पढ़ूँगा, खुशी से लिखूँगा खुशी से हर एक काम करता रहूंगा नहाधो के मैं साफ सुत्रा रहूंगा लिबास अपना हर वक्त उजला रखूंगा बड़े शौक से मदर से जाऊंगा मैं सबक खत्म होते ही घर आऊंगा मैं सलीके से अपनी किताबे रखूंगा सबक अपना हर रोज पढ़ता रहूंगा करूंगा जो माबाब मुझसे कहेंगे मेरे काम से वो सदा खुश रहेंगे अदब अपने उस्ताद का मैं करूंगा तवज्जों से हर बात उनकी सुनूंगा भलाई से करता रहूंगा मोहबत भलाई से करता रहूंगा मोहबत बुराई से करता रहूंगा मैं नफरत बुराई से करता रहूंगा मैं नफरत मैं सच्चा बनूंगा मैं अच्छा बनूंगा मैं सच्चा बनूंगा मैं अच्छा बनूंगा एक जुमले में जवाब लिखो सवाल नमबर एक बच्चा अपनी किताबे किस तरह रखना चाहता है जवाब बच्चा अपनी किताबे सलीके से रखना चाहता है सवाल नमबर दो बच्चा किस का अदब करना चाहता है जवाब बच्चा अपने उस्ताद का अदब करना चाहता है सवाल नमबर तीन बच्चा कैसा बनना चाहता है जवाब बच्चा अच्छा और सच्चा बनना चाहता है मुख्तिसर जवाब लिखो सवाल नमबर एक बच्चा माबाप को किस तरह सदा खुश रखना चाहता है जवाब बच्चा माबाप की बात मान कर और माबाप जो कहेंगे वही करके उन्हें खुश रखना चाहता है सवाल नमबर दो अच्छो की सवबत में रहने का बच्चे पर क्या असर होगा जवाब अच्छों की सौबत में रहने से बच्चा सच्चा अच्छा और नेक इनसान बनेंगा सवाल नमबर तीन अच्छे बच्चे की तीन खूबियां लिखो जवाब अच्छे बच्चे की तीन खूबियां ये है नमबर एक खुशी से पढ़ता लिखता है नमबर दो नहां दोकर साफ सुत्रा रहता है नमबर तीन माबाप की हर बात मानता है नजम पढ़कर खाली जगा में मुनासिब लवज लिखो नमबर एक बड़े खाली जगा से मदर से जाऊंगा मैं जोक शोक खाली जगा में आएंगा शोक बड़े शोक से मदर से जाऊंगा मैं नमबर दो मेरे काम से वो खाली जगा खुश रहेंगे उप्शन है सदा सदा खाली जगा में आएंगा सदा मेरे काम से वो सदा खुश रहेंगे नमबर तीन, भलाई से करता रहूंगा खाली जगा, option है, महबत, उल्फत, खाली जगा मैंगा, महबत, भलाई से करता रहूंगा, महबत, नमबर चार, मैं अच्छो की सोबत में खाली जगा रहूंगा, option है, हर दिन, हर दम, खाली जगह मेंगा हर दम मैं अच्छो की सहबत में हर दम रहूंगा सरगर्मी इस नजम को जुबाने याद करो और सब मिलकर गाओ